तो दोस्तों अगर आप लोग भी अपना mobile number change करवाना चाहते हैं Fino Payment Bank में, तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए ही है। और दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से Fino Payment Bank में मोबाइल नंबर को चेंज किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नया सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। हम को क्या करना है, अपने पोर्टल पे आ जाना है। पोर्टल पे आने के बाद अपने आईडी पासवर्ड को डाल करके यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। उनके बाद यहाँ पे आपको सर्च बार दिखेगा, जिस सर्च बार में अपना कोई सा भी, जैसे कि mobile number, account number, customer ID जो कि आपके अकाउंट पे दिया हुआ रहेगा वो आपको यहाँ पे लिख लेना है। और लिखने के बाद आपको इसको क्या करना है, सबमिट कर देना है, मतलब सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सर्च जैसे ही आप करेंगे तो आपके सामने आपका पूरा इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें आपका नाम वगैरह लिखा हुआ रहता है। और हम आप लोगों को बता दें कि अगर आप लोगों को पहले पैन कार्ड नहीं दिए रहेंगे तो आपको यहाँ पे रेन्यू करने के लिए बोला जाएगा, फॉर्म 16 को रेन्यू करने के लिए बोला जाता है। तो हम आप लोगों को बता दें, अगर रेन्यू करना चाहते हैं तो रेन्यू कर सकते हैं, अगर रेन्यू नहीं करना चाहते हैं, ध्यान रहे रेन्यू करने के लिए पहले जो मोबाइल नंबर आप अपने अकाउंट पे दिए थे वो अकाउंट पे मोबाइल नंबर आपका होना चाहिए। अगर रेन्यू नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ से क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर आसानी से अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे सर्च पे क्लिक करते हैं तो सर्च पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इसका लोडिंग लेगा और ये सर्च होने के बाद आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, जैसे उनका नाम वगैरह आ गया है, यहाँ पे वनली वालकन है तो यहाँ पे हम अकाउंट सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे अकाउंट का बैलेंस भी शो कर रहा है और यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट वाला ऑप्शन आपको शो कर रहा है, इसको आपको क्लिक कर देना है। और तीसरे में यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर अपडेट का ऑप्शन शो कर रहा है, यहाँ पे आकर के मोबाइल नंबर अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे customer mobile number, existing mobile number यहाँ पे आपको शो करता है, जिसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर न्यू मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे आपको कस्टमर जो भी नया मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हैं वो नंबर आपको यहाँ पे दे देना है। नंबर देने के बाद आपको कोई ऐसा रीजन सेलेक्ट कर लेना है कि मोबाइल खो गया है या सिम खो गया है या किसी कारणवश हम इसे यूज नहीं कर पा रहे हैं या बंद हो गया, तो आपको क्या करना है, कोई भी एक रीजन चूज कर लेना है। रीजन चूज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अगर देख लीजिए, अगर वो मोबाइल नंबर आपका किसी भी पहले फिनो अकाउंट से जुड़ा होगा तो वह मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको नहीं लेगा, आपको बिल्कुल फ्रेश न्यू यहाँ पे मोबाइल नंबर चाहिए तो ही आप यहाँ पे इसे अपडेट कर पाएंगे। तो हम पहले जो दिए थे मोबाइल नंबर वो किसी और अकाउंट के साथ लिंक था, जिसके वजह से वो अपडेट नहीं लिया। तो फिर से हम नया नंबर डाल देते हैं और यहाँ पे सिम मेरा खो गया है तो हम सिम लॉस्ट कर देते हैं और यहाँ से I agree पे क्लिक करके नेक्स्ट कर लेते हैं।
नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन बोला जाएगा। तो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के लिए आपके पास जो कस्टमर आया है उनका यहाँ पे फिंगर लगाना पड़ता है, जो कि जिसका अकाउंट है वही आएगा तो ही फिंगर लगा पाएगा। अगर कोई अदरवाइज आता है कि मोबाइल नंबर मेरा चेंज कर दीजिए तो इस पीरियड में फिर नहीं होगा। यहाँ पे आपको फिंगर कैप्चर कर लेना है। कैप्चर करने के बाद जो भी आप नया नंबर अपडेट करना चाहते हैं उस नंबर पे एक वेरिफिकेशन ओटीपी भेजा जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पे आपको डालना होता है। डालने के बाद आप फाइनली इसे सबमिट कर पाएंगे और सबमिट सबमिट होने के बाद आपको क्या करना है, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपको वेट कर लेना है। ये आपका चौबीस घंटा के अंदर अंदर आपका ये मोबाइल नंबर अपडेट हो जाता है। अगर किसी कारणवश से अपडेट नहीं हो पाता है तो आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है, आपको आराम से वेट कर लेना है और 24 घंटा, अगर फिर भी 24 घंटा के अंदर नहीं अपडेट हो पाता है तो आपको क्या करना है, अपने बीसी मर्चेंट के पास जाना है जो आपका अकाउंट ओपन किए है। वहाँ पे जाने के बाद आप यहाँ से चेक कर पाए।
तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे हम बता दें कि यार इतने परसेंट, सौ परसेंट में से मात्र तीन परसेंट लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, आपका सब्सक्राइब ही हमारे लिए सब कुछ है। तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।